फाइनली मैंने ये एयरपोर्ट चुरा ही लिया। बहुत दिनों से सोच रही थी, पर आज मैंने इस काम को अंजाम दे ही दिया और ये एयरपोर्ट अपने हस्बैंड से चुरा लिया। पर मैंने ये एयरपोर्ट चुराया क्यों? क्योंकि मुझे इसका box चाहिए था। और इस box का मैं क्या करने वाली हूँ, ये जानने के लिए आपको वीडियो लास्ट तक देखना पड़ेगा। पता है सबसे पहले मैंने क्या किया? इस box के ऊपर का जो प्रिंट था ना, उस पर वाइट कलर कर दिया, जिससे पता ही नहीं चलेगा कि एयरपोर्ट का box था। और मेरे हस्बैंड इसको कभी भी नहीं ढूंढ पाएंगे। फिर इसके मैंने साइड के जो चारों कॉर्नर्स थे उनको कट कर दिया। और जब आप देखेंगे ना मैंने इसका क्या यूज़ किया है, आप सब बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ होने वाले हो। इसका मैंने एक स्क्वायर ले लिया है। अब यहाँ पे मैंने क्या किया, एक एक सेंटीमीटर का ना कॉर्नर्स छोड़ दिए, जैसे दोनों साइड के कॉर्नर्स होते हैं, तो मैंने एक एक सेंटीमीटर के दोनों साइड के, यानी कि चारों साइड के कॉर्नर्स को छोड़ दिया। और उसके बाद डेढ़ डेढ़ सेंटीमीटर पर मैंने इसकी मार्किंग कर ली। तो टोटल यहाँ पे मेरी फाइव मार्किंग हुई है। यहाँ पे मैंने डेढ़ डेढ़ सेंटीमीटर की मार्किंग कर ली, चारों साइड पे मैंने इसको मार्किंग कर ली। अब ये देखिए मैंने एक सेंटीमीटर का तो कॉर्नर छोड़ दिए और डेढ़ डेढ़ सेंटीमीटर पे मैंने इसकी मार्किंग कर ली है। और उसके बाद मैंने लिया है होल करने वाला ये टूल। अब तो आप समझ ही गए होंगे जो मैंने मार्किंग करी है ना, यहाँ पे मैं होल कर लूँगी, यानी कि चारों जो साइड मैंने मार्किंग करी है उसमें मैंने चारों साइड होल कर लूँगी। और इस तरह से मेरा एक बेस रेडी हो जाएगा। उसके बाद मैंने टेन एम एम के pearls लिए हैं और fishing wire ली है zero point seven M M की। उसके बाद एक वायर एक लंबा सा पीस कट कर लेंगे और फर्स्ट वाले होल में वायर को डाल देंगे इस तरह से। और उसके नीचे की साइड जो दूसरा होल है उसमें से वायर को निकाल लेंगे। हमें नीचे की साइड से निकालना है वायर को। दोनों वायर की टिप को इक्वल पकड़ेंगे, उसके बाद हम खींच लेंगे तो हमारा ये बिल्कुल सेंटर में आ जाएगा। उसके बाद हमने राइट वाली वायर में, सॉरी लेफ्ट वाली वायर में तीन pearls डाले और थर्ड वाले पर्ल में से क्रिस क्रॉस करा देंगे। इस तरह से हमारा यहाँ पे तीन पर्ल का एक सर्कल रेडी हो जाएगा इस तरह से। फिर जो हमारी नीचे वाली वायर है ना, लेफ्ट वाली वायर, उसी होल में से निकाल लेंगे जिसमें से हमने पहले निकाला था। उसी होल में से वायर को निकाल लेंगे तो हमारा कुछ इस तरह से लगेगा। अब जो नीचे वाली वायर है ना, उसको उसके बराबर वाले होल में से फिर से निकालना है। जिस तरह से हम सिलाई करते हैं ठीक उसी तरह से इसके होल में से फिर से निकाल लिया। अब हमारी वायर ऊपर आ गई। अब जो हमारी लेफ़्ट वायर है उसमें फिर से हम दो pearls डालेंगे और सेकंड वाली पर्ल में से क्रिस क्रॉस करा देंगे। क्रिस क्रॉस कराने का सिंपल मतलब है लेफ़्ट वाली वायर राइट में और राइट वाली वायर लेफ़्ट में। ऐसे आ गया। अब जो हमारी नीचे की तरफ वायर है, जो लेफ़्ट में, सॉरी जो राइट में वायर है, वो राइट वाले हॉल में से ही नीचे निकाल लेंगे, उसी होल में से निकालेंगे जिसमें से हमने वायर को निकाला था पहले। ये हमने फिर से निकाल दिया।
इस तरह से हमारा सेकंड सर्कल भी रेडी हो गया है। अब हमें फिर से भी प्रोसेस करना है, नीचे वाली जो वायर है उसको उसके बराबर वाले होल में से निकालना और ऊपर की तरफ ले आना है। जो लेफ़्ट वाली वायर है उसमें दो pearls डालने हैं, राइट वाली वायर से क्रिस क्रॉस करा देना है और राइट वाली वायर को उसी होल में से वापस से नीचे डालना है। ऐसा हम लास्ट तक देख कर लेंगे और उसके बाद देखते हैं हमें कॉर्नर पर करना क्या है। कॉर्नर पे आपके आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है, बिल्कुल सेम प्रोसेस है जैसे हम करते आ रहे हैं, बिल्कुल वैसे ही करना है। दो pearls डालने हैं, क्रिस क्रॉस कराना है सेकंड वाले पर्ल में से और फिर वायर को उसी होल में से वापस से ले जाना है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, कहीं भी कुछ कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको थोड़ा बहुत समझ नहीं आ रहा तो आप वीडियो को रिवाइंड करके देख सकते हैं। फिर से वायर को उसके बराबर वाले होल में से लेके जाना है इस तरह से और वायर ऊपर की तरफ आ जाएगी। लेफ़्ट वाली वायर में फिर से हमें दो pearls डालने हैं और सेकंड वाले पर्ल में से राइट वाले वायर को निकाल लेना है। इसी तरह से सेम प्रोसेस से हम चारों तरफ कर लेंगे। मैंने अपने चैनल पे ना बहुत सारे tutorial अपलोड कर रखे हैं, तो आप एक बार मेरे चैनल को विजिट ज़रूर कीजिएगा। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। अब हम यहाँ पे लास्ट में आ गए हैं, तो लास्ट में कुछ इस तरह से दिखेगा, आपको कहीं भी किसी तरह से कोई गड़बड़ नहीं होना चाहिए। अब लास्ट में हमें क्या करना है, फर्स्ट वाला होल जो है हमारा सबसे फर्स्ट वाला ही था, उसमें से हमें वायर को निकालना है और उसके ऊपर वाला जो ठीक पर्ल है उसमें से भी हमें वायर को निकालना है। इस होल में से साथ उसके ऊपर वाला जो पर्ल है उसमें से भी हमने वायर को निकाल लिया। अब यहाँ पे केवल हम एक पर्ल डालेंगे, कुछ इस तरह से दिखेगा हमारा। अब इसके बाद केवल हमें एक पर्ल डालना है और उसी में से हमें इसको क्रिस क्रॉस कराना है। तो हमारे एक पूरा बेस रेडी हो गया है। अब हमें इसके ऊपर एक और लाइन बनानी है, तो फिर से हम तीन pearls डालेंगे और थर्ड वाले पर्ल में से क्रिस क्रॉस करा देंगे। तो इसके ऊपर हमें एक और लाइन हमें बनानी है, एक और लाइन ही, इसके ऊपर हमें तीन से चार लाइन बनानी है। तो सेम प्रोसेस है, जो नीचे वाली वायर है उसको उसके बराबर वाले पर्ल में से निकाल लेना है और जो ऊपर वाली वायर है उसमें दो pearls डालने हैं और सेकंड वाले पर्ल में से क्रिस क्रॉस करा देना है। तो हमारा रिपीटेड प्रोसेस चलता आ रहा है, कोई अलग प्रोसेस नहीं है। इस तरह से हमारे सर्कल बनते रेडी हो जाएंगे। नीचे वाली वायर को फिर से नीचे वाले पर्ल में से निकाल लेना है।
और उससे ऊपर वाली जो वायर उसमें दो pearls डालेंगे।
और
सेकंड वाले पर्ल में से क्रिस क्रॉस करा देंगे। इस तरह से हमें एक और लाइन बना लेनी है। फिर से जो नीचे वाली वायर है उसको नीचे वाले पर्ल में से निकाल लेंगे। सेम हमें पूरा कर लेना है, लास्ट तक करना है। और बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, कुछ प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। कॉर्नर्स में भी हमें सेम प्रोसेस करना है। उसके बराबर वाले पर्ल में से निकाल लेंगे। कोई एक्स्ट्रा पर्ल हमें ऐड नहीं करना है कॉर्नर्स में भी। और फिर जो उसके ऊपर वाले उसमें दो pearls डालना है और सेकंड वाले पर्ल में से क्रिस क्रॉस कराना है। और फिर से वही सेम प्रोसेस करना है, नीचे वाले पर्ल में से वायर को निकालना है। ऊपर वाली वायर में दो pearls डालने हैं और क्रिस क्रॉस करा देना है। ये हमारा कुछ इस तरह से बनता हुआ नज़र आएगा। ये मैं थर्ड लाइन शुरू कर रही हूँ। ये ज़रूरी नहीं है कि आपकी वायर जहाँ पे ख़त्म हो रही है, उससे नेक्स्ट लाइन भी ठीक उसी पर्ल के ऊपर ख़त्म होगी। नहीं, आपकी उसकी एक pearls के बाद ख़त्म होगी। पहले जैसे यहाँ पे ख़त्म हो रही थी तो उसके बाद में यहाँ पे ख़त्म होगी। मैंने टोटल यहाँ पे चार लाइंस बना ली हैं, यानी कि टोटल ऐसे चार सर्कल बना लिए हैं। अब मैं इसके अंदर की तरफ बनाऊंगी। तो अंदर की तरफ बनाने के लिए तीन pearls डालने हैं। अब हमें इसके अंदर की तरफ बनाना है तो थर्ड पर्ल में से हम इसको क्रिस क्रॉस करा देंगे। उसके बाद हमें फिर से सेम प्रोसेस करना है, नीचे वाली वायर को नीचे वाले पर्ल में से निकालना है, पर यहाँ पे कॉर्नर है तो यहाँ पे हमें केवल दो पर्ल में से निकालना है, एक पर्ल में से नहीं निकालना है। दो पर्ल में से हमें वायर को निकालना है क्योंकि अब हम इसके अंदर की तरफ बना रहे हैं, ऊपर की तरफ वॉल नहीं बना रहे हैं। तो दो पर्ल में से वायर को निकालेंगे और उसके बाद हमारे वायर में तीन pearls आ गई और एक पर्ल लेंगे और उसी से हम इसको क्रिस क्रॉस करा देंगे। तो इस तरह से हमें हम यहाँ पे अपने कॉर्नर्स करने हैं। बराबर वाले पर्ल में से फिर से वायर को निकालना है। लेफ़्ट वाली वायर में दो pearls डालने हैं, सेकंड वाले पर्ल में से क्रिस क्रॉस कराना है। ऐसे में पूरी लाइन करनी है। लाइन करने के बाद कॉर्नर्स हमें सेम करने हैं। कॉर्नर्स पे आ गए हम। यहाँ पे हमें दो पर्ल में से वायर को निकालना है। दोनों पर्ल में से वायर को निकालने के बाद हमें एक पर्ल लेना है और उसमें से क्रिस क्रॉस कराना है। दोनों पर्ल में से वायर को निकाल लिया, एक पर्ल लिया, उसी में से क्रिस क्रॉस कराया। ऐसे में चारों तरफ करना है, सेम प्रोसेस है। और लास्ट में हमें इन दोनों वाले पर्ल में से वायर को निकालना है। अब एक पर्ल डालना है वायर में और यहाँ पे अच्छे से नोट टाई लगा देनी है। नोट टाई मैंने आपको पहले भी बता रखी है, इसलिए इस प्रोसेस को स्किप करते हैं। अब हमारा ये एक box बन के रेडी हो गया है। अब हमें इसके ऊपर का ढक्कन बनाना है, तो उसके लिए एक वायर लेंगे, चार pearls डालेंगे, फोर्थ वाले पर्ल में से क्रिस क्रॉस कराना है। सिंपल प्रोसेस है, जैसे हम पहले बेसिक बीडिंग करते थे सेम उसी से है। दोनों साइड की वायर में एक एक पर्ल डालना है और एक पर्ल में बीच में से क्रिस क्रॉस करा देना है।
तो हमारा ऐसे दो सर्कल बन के रेडी हो जाएँगे। ऐसे टोटल हमें चार बनाने हैं। तीन चार सर्कल बन गए। फिफ्थ वाले में क्या करना है? राइट वाली जो वायर उसमें तीन pearls डालने हैं और थर्ड वाले पर्ल में क्रिस क्रॉस कराना है। ऐसे करने से हमारी वायर ऊपर की तरफ़ आ जाएगी। इसको घुमा लेंगे अब हम। पाँच सर्कल रेडी हो गए और इसको हम टर्न कर लेंगे। टर्न करने के बाद हमें इसके ऊपर से फिर से लाइन बनानी है। तो लेफ़्ट वाली वायर में हम फिर से तीन pearls डालेंगे, थर्ड वाले पर्ल में से क्रिस क्रॉस करा देंगे। हमारा सर्कल बन के रेडी हो जाएगा। इस तरह से। अब जो हमारी नीचे की वायर है ना, नीचे की तरफ़ जाली वायर है, उसको उस वाले पर्ल में से निकाल देंगे। जो ऊपर की तरफ़ की वायर है, उसमें हम दो pearls डालेंगे, सेकंड वाले पर्ल में से क्रिस क्रॉस करा देंगे। ऐसे हमें लास्ट तक करना है। अब यहाँ पे हम लास्ट में आ गए। तो इस बार हम राइट वाली वायर में दो pearls डालेंगे और सेकंड वाले पर्ल में से क्रिस क्रॉस करा देंगे। तो ऐसा करने से हमारी सेकंड लाइन भी पूरी हो जाएगी और ऐसे हमें टोटल फाइव लाइंस बनानी है। सेकंड लाइन भी पूरी हो गई, इसको फिर से पलट लेंगे और फिर से हम सेम प्रोसेस करेंगे और ऐसी टोटल हमें फाइव लाइंस बनानी है। थ्री pearls लेंगे, थर्ड वाले पर्ल में से क्रिस क्रॉस करा देंगे। ऐसे हमें पांच लाइन बनानी है जिससे हमारे एक स्क्वायर शेप बन जाएगा। ठीक है, हमने ऐसे पांच लाइन बना ली है, हमारा स्क्वायर शेप बन गया। इसके ऊपर हमें वॉल बनानी है, तो उसके लिए हमने तीन pearls लिए थे और थर्ड वाले पर्ल में से क्रिस क्रॉस करा दिया था। अब जो नीचे वाली वायर है उसको नीचे वाले पर्ल में से निकाल लेंगे, ऊपर वाली वायर में दो pearls डालेंगे और सेकंड वाले पर्ल में क्रिस क्रॉस करा देंगे। और ऐसे हम चारों तरफ करेंगे और हमने केवल एक ही लाइन रखनी है अपने वॉल की, क्योंकि हम इसका ढक्कन बना रहे हैं। तो कॉर्नर्स पे भी हमें सेम करना है, आपको ज़रा सा भी कंफ्यूज नहीं होना है। और हाँ, अगर आप यहाँ पे जो हमने गत्ते का बेस लिया था, आप वहाँ पे इस तरह का मोतियों का बेस भी बना सकते हैं। वहाँ पे आप ऐसे बेस बना के उसके ऊपर की ऐसे चार पांच लाइन बना देंगे और सेम प्रोसेस से हमारा ढक्कन भी बन जाएगा। तो कॉर्नर्स पे भी हमें कंफ्यूज नहीं होना है, इसके बराबर वाले पर्ल में से निकालना है, दो pearls डालने हैं और सेकंड वाले पर्ल में हमें क्रिस क्रॉस कराना है। देखिए कितना सिंपल प्रोसेस है। और ऐसे हमें केवल एक लाइन बनानी है। आप चाहते हैं तो दो या तीन लाइन भी बना सकते हैं, पर यहाँ पे मैंने केवल एक लाइन बनाई है। लास्ट में कुछ इस तरह से दिखेगा। और लास्ट में हमें यहाँ पे दो पर्ल में से वायर को निकालना है और उसके बाद केवल एक पर्ल लेना है और उसी से क्रिस क्रॉस कराना है। सॉरी, अब यहाँ पे क्रिस क्रॉस नहीं कराना, अब यहाँ पे नोट टाई लगा देनी है, आपको ख़त्म करना है। पर्ल डाला और यहाँ पे नोट टाई लगा दिया। नोट टाई का प्रोसेस आपको पहले भी बता रखा है, तो उसको स्किप करते हैं। और हमारे ढक्कन बनकर रेडी है। अब बारी आती है इसको ज्वाइन करने की। तो देखते हैं अब इसको हम कैसे ज्वाइन करते हैं। बहुत ही सिंपल है, कुछ भी टेक्निक नहीं है। एक वायर लेंगे, इस वाले पर्ल में से निकालेंगे और जो अपना ढक्कन है उसके सबसे ऊपर वाले पर्ल में से वायर को निकाल लेंगे इस तरह से। तो हमारा इस तरह से रेडी हो गया एक।
अब इसको मैं ऐसे लिटा लेती हूँ, अब दिखाती हूँ इसमें क्या करा हमने। अब हमने, मैंने दोनों वायर को क्रॉस कर दिया, ऐसे क्रॉस कर दिया। जब हमारी राइट वाली वायर थी उसको हम लेफ़्ट वाले पर्ल में से निकालेंगे और जो हमारी लेफ़्ट वाली वायर है उसको हम राइट वाले पर्ल में से निकालेंगे। तो इस तरह से क्रॉस करके हमने पर्ल में से वायर को निकाला। फिर से हम वायर को क्रॉस कर देंगे और फिर से पर्ल में से निकाल देंगे हम। तो ऐसे हमें लास्ट तक ज्वाइन करना है और लास्ट में हम क्या कर देंगे, सिंपली नोट टाई लगा देंगे। अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं क्या बना रही हूँ। ये बना रही हूँ पर्ल का box.
मम्मी।
ऐसा हमने लास्ट तक कर लिया। अब यहाँ पे एक नोट टाई लगा देंगे। पहले अच्छे से पुल कर लेंगे, टाइट कर लेंगे इसको और उसके बाद यहाँ पे अपनी नोट टाई लगा देंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अब तो आप समझ ही गए होंगे हमने एक pearl box बनाया है। इसमें एक बटन लगाना रह गया है, वो भी फटाफट से लगा लेंगे। आप आप इसको एज ए box भी यूज़ कर सकते हैं और as a pearl box purse भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक वायर लिया हमने, इस वाले पर्ल में से निकाला और यहाँ पे मैंने ट्वेल्व एम एम का पर्ल लिया है जिसमें क्रिस क्रॉस करा दिया है और उसके बराबर वाले पर्ल में से हम वायर को निकाल लेंगे इस वाले में से। तो यहाँ पे थोड़ा जल्दी जल्दी वायर को निकाल लेते हैं क्योंकि वीडियो बहुत लंबी होती जा रही है। फिर दूसरे वाले पर्ल वायर को इस वाले पर्ल में से निकाल लिया। अब दोनों वायर को हमें एक तरफ लाना है, तो कोई से भी वायर को किसी भी पर्ल में से निकाल के दोनों वायर को एक साइड ले आएंगे। अब यहाँ हम बस ऊपर वाली वायर को इस वाले पर्ल में से निकाल लेंगे तो हमारी दोनों वायर एक तरफ आ जाएगी। अब यहाँ पे हम नोट टाई लगा देंगे, है ना, बहुत सिंपल। यहाँ पे बटन लग गया। अब इसके ऊपर का लॉक सा भी लगा देते हैं जिससे हम इसको बंद कर सकें। यहाँ पे नोट टाई करके इसको एक्स्ट्रा वायर को कट कर देंगे। ये एक्स्ट्रा वायर हो गई है कट। ये हमारा box का बटन रेडी हो गया है। अब इसके ऊपर जो बीच का पर्ल था उसमें से वायर को निकालेंगे। चार एम एम के pearls हैं वो अब डालेंगे। एक बार चेक कर लेंगे कि कितने pearls की रिक्वायरमेंट है और उसके बाद हम इसमें नोट टाई लगा देंगे। टाडा, हमारा pearl box purse तैयार है। मैं इसको एज ए purse की तरह यूज़ करूँगी और कभी मन आए तो वो box की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। अब जिसका एक्स्ट्रा गत्ता है ना उसको मैं कट कर देती हूँ क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लग रहा। आप चाहते हैं तो आप इसको डेकोरेट भी कर सकते हैं। यहाँ पे हाफ पर्ल लगा सकते हैं, राइन स्टोन चैन लगा सकते हैं, फ्लावर्स। टाडा, हमारा pearl box रेडी है और देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है और बहुत ही स्टर्डी बना है ये। बेस लगने से इसमें बहुत ही ज़्यादा स्टडीनेस आ गई है, तो अगर आप बेस का यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और मैंने इसमें पर्ल की लाइन लगा ली है, तो ऐसे ही मेरा pearl purse भी बन गया है। जैसे मल्टीपर्पज़ हो गया है। एक बार मेरे चैनल को चेकआउट ज़रूर कीजिएगा क्योंकि मैंने ऐसी बहुत सारी वीडियोस डाल रखी हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।